जीवन मंत्रा योग ध्यात्म और आईरवेद की वो त्रिवेणी है जिससे आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरो दोस्तो जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले किसी ने इसके बारे में सिर्फ किताबों में पढ़ा होगा तो किसी ने इसे देख कर चुआ भी होगा सच में चुई मुई जो होती है उसको अगर आप चुएंगे तो उसकी पत्ति आपस में सिकोडने लगती हैं शर्माने लगती है बोची संकोची स्वभाब की होती है लाजवन्ती होती है चुई मुई का पोधा एक ऐसा पोधा है जिसकी जड़ों से लेकर 20 तक का उपयोग हर बिमारियों में काम आता है चाहे आँखों के काले घेरे हटाने हो चाहे आतों के घाव हो गबज हो चाहे शारीरिक कमजोरी हो नकसीर हो चाहे नपुन सकता हो नेत्र रोग हो चाहे मधुमे रोग हो दर्द हो चाहे फोडे हो फुनसी हो बदहजमी हो हर किसी में चुई मुई का उपयोग किया जाता है त काड़ा बनाने के लिए आप चुईमुई की 100 ग्राम पत्यों को 300 मिली लीटर पानी में डाल कर काड़ा बना लीजिए और इस काड़े को मदुमे रोग्रियों को पिला दीजिए दूसरा है नपुन सकता के लाज में बहुती कारगर है तीन इलाइची, तीन ग्राम चुईमुई की जड़, तीन ग्राम सैमल की छाल को कूट पीस कर एक ग्लास दूद में मिला कर प्रती दिन रात को सोने से पहले पीने से नपुन सकता की समस्या से निजात मिल जाती है दोस्तों ये कमजोरी को भी दूर करता है रोजाना रात को सोने से पहले तीन ग्राम चुईमूई के बीजों के चून को दूद के साथ मिला कर पीने से शारी कमजोरी दूर हो जाती है घाव को ठीक करता है यदि किसी को घाब हो जाए तो चुईमूई की जड़ का दो ग्राम दिन में तीन बार गुंगोने पानी के साथ पीने से घाव जल्दी भरने लगता है। दूद के साथ मिलाकर पीने से पुर्षों में वीडे की कमी की समस्या काफी हद तक दूर हो जाती है। लाजवन्ती का पौदा औशद्य गुनों से परिपूर्ण है इसलिए आज ही छुई मुई के पौदे को अपने घर पर लगाएं और इसके फायदे उठाएं। जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें।